एक बार की बात है, एक राजा थे जिनका नाम था शूरसेन। उनका बहुत बड़ा साम्राज्य था जो कि चारों दिशाओं में फैला हुआ था और उनके पास किसी भी वस्तु की कोई कमी न थी। उन्हें अपने इस साम्राज्य, अपने यश पर बहुत गर्व था। एक बार राजा को आध्यात्मिकता के बारे में जानने की उत्सुकता हुई तो उन्होंने अपने मंत्री से कहा कि जाओ, हमारे साम्राज्य के सबसे महान आध्यात्मिक गुरु का सम्मान करते हुए उन्हें हमारे राजमहल में लेकर आओ। उन गुरु का नाम था आत्मानंद महाराज जी। मंत्री ने राजा से कहा, आत्मानंद महाराज हमारे राजमहल के पास में ही एक कुटिया में रहते हैं। वह प्रबुद्ध हैं, लेकिन मुझे संशय है कि क्या वह हमारे महल में आने को राज़ी होंगे। तो महाराज ने मंत्री से कहा कि तुम रथ पर बैठकर जाओ और उन्हें यहाँ आने के लिए कैसे भी करके मना लो। तो फिर मंत्री जी आत्मानंद महाराज जी के कुटिया में पहुँचे। वहाँ उन्होंने उन्हें प्रणाम किया और उनको महाराज का संदेश बताया। तो आत्मानंद महाराज जी ने कहा कि मुझे कोई महल की आवश्यकता नहीं है, तुम महाराज से जाकर कह दो कि अगर उन्हें सच में आध्यात्मिकता के बारे में जानना है तो उन्हें मेरी कुटिया में आने को कहो। तो मंत्री जी ने महाराज को आत्मानंद महाराज का संदेश बताया। तो महाराज शूरसेन उनकी कुटिया की ओर चल पड़े। जब वे उनकी कुटिया पर पहुँचे तो उन्होंने पाया कि आत्मानंद महाराज जी दूसरे कमरे में बैठे हैं। तो फिर उन्होंने किसी के साथ आत्मानंद महाराज जी को उनके आगमन का संदेश पहुंचाया। उन्हें लगा था कि आत्मानंद महाराज जी बाहर आकर उनका स्वागत करेंगे, लेकिन उन्होंने मंत्री से कहा कि महाराज को बोलो उनके पास आने के लिए। तो जब महाराज उनके कक्ष में गए तो उनके कक्ष का जो दरवाज़ा था वह काफ़ी छोटा था, जिसकी वजह से महाराज को झुककर उसे पार करना पड़ा। उसी समय आत्मानंद महाराज जी अपनी जगह से उठ गए और उन्होंने महाराज का स्वागत किया और उन्हें खाने के लिए ताज़े रसीले फल प्रदान किए और बिना कोई समय गंवाए उन्हें आध्यात्मिकता के बारे में सिखाना शुरू कर दिया। Maharaja Shursen आत्मानंद महाराज जी के दर्शन से बहुत प्रसन्न थे। जब वह जाने वाले थे तो उन्होंने आत्मानंद महाराज जी को पूछा कि मैं तो साम्राज्य के कार्यक्रमों में काफ़ी व्यस्त रहता हूँ और आपका पूरा सम्मान करता हूँ, यहाँ तक कि मैंने आपके आने के लिए सभी व्यवस्था कर ली थी, उसके बावजूद भी आपने मेरे महल में आने से इनकार कर दिया। क्या मैं जान सकता हूँ कि आपने ऐसा क्यों किया था? तो आत्मानंद महाराज जी ने कहा कि जब तुम यहाँ आए थे तो तुम अपने राजा होने के अभिमान को साथ में लेकर आए थे, लेकिन इसके बावजूद भी तुम मेरे कक्ष में आने के लिए झुके थे। जब तक कोई गुरु के सामने सम्मानपूर्वक झुकता नहीं, तब तक वह शिक्षा पाने का अधिकारी नहीं बनता। फिर आत्मानंद महाराज जी ने कहा कि मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, अब तुम जब भी चाहो तो मैं तुम्हारे महल में आकर तुम्हें आध्यात्मिकता के बारे में और सिखाने को तैयार हूँ। तो आज की इस video से हमें यह सीख मिलती है कि अगर हमें कोई भी ज्ञान प्राप्त करना हो तो उसके लिए हमें पहले सामने वाले का सम्मान करते हुए उनके सामने झुकना होगा, वरना हम कभी भी उनसे सीखने के अधिकारी नहीं बन सकेंगे।
अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस को अनेबल कर दें ताकि मेरी कोई भी video आप मिस ना करें।